सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो आ गए हैं अब तो प्यारे बच्चों, जैसा कि अब आप लोग एट्थ में आ चुके हैं, अब आप लोग एट्थ में आ चुके हैं तो बड़े हो गए हैं, तो आपको अब चीज़ों को रटना नहीं है, क्या करना है, समझना है। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। हमारा चैप्टर नंबर वन है क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट। इस चैप्टर में हम लोग क्या देखेंगे, इस चैप्टर में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से, ध्यान से कॉपी और पेन को ले लीजिए, जो जो मैं लिखाऊंगा उसे नोट कर लीजिएगा और वो आपके नोट्स के लिए भी प्रेफरेबल रहेगा, ठीक। तो जैसे कि मैं आपको अभी बताऊंगा कि क्रॉप क्या होती है तो उसे आप लोग लिख लीजिएगा, फिर दूसरे पॉइंट में कुछ बताऊंगा तो उसे भी आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक। तो बात करते हैं, देखिए इस चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर में हम लोग पहली बात पढ़ेंगे कि क्रॉप्स क्या होती हैं, कितने टाइप्स की होती हैं और उन्हें कैसे डिवाइड किया जाता है। दूसरी बात हम लोग क्या पढ़ेंगे कि इस चैप्टर में हम लोग ये भी पढ़ेंगे कि क्रॉप्स को किस तरह से मैनेज किया जाता है। तीसरी बात हम लोग ये पढ़ेंगे कि क्रॉप को किस तरह से स्टोर किया जाता है। तो हम लोग ओवरऑल क्रॉप के बारे में ही पढ़ेंगे। देखिए एग्रीकल्चर, पहले हम जान लेते हैं क्रॉप क्या होती है। एक ही, ध्यान से, एक ही फील्ड में यदि सेम टाइप की क्रॉप को, यदि सेम टाइप के प्लांट को हम उगा रहे हैं तो उसी को क्या कहते हैं, क्रॉप। अब प्लांट कोई भी हो सकता है, मान लीजिए कोई हमारी फील्ड है, इसमें मान लीजिए मैं बनाना के ढेर सारे प्लांट को उगा रहा हूँ, तो ये किसकी क्रॉप होगी, बनाना की। अब मान लीजिए मेरी फील्ड है, इसमें मैं वेट के ढेर सारे पौधे उगा रहा हूँ, तो ये किसकी, ये किसकी क्रॉप, ये किसकी क्रॉप होगी, वेट की क्रॉप होगी। जी हाँ, तो इस तरह से आप लोग इसे समझ सकते हैं। तो क्रॉप किसे कहते हैं, लिख लीजिए कि यदि एक ही फील्ड में एक टाइप की क्रॉप को हम लोग ग्रो कर रहे हैं तो उसे क्या कहते हैं, crop. So when a type of, when a type of plant is plant in whole field then it is called crop. ठीक, तो क्रॉप पता चला क्या होता है। अब देखिए क्रॉप को हम लोग उगाते क्यों हैं, ताकि हम लोग अपना जो भोजन है उसे क्या कर सके, आसानी से प्राप्त कर सके। यदि क्रॉप नहीं होंगी तो हम लोग अपने भोजन को नहीं पा पाएंगे। अब देखिए एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस, यानी कि एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस क्यों ज़रूरी है, तो एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस में अब हम लोग सभी चीज़ों को देखने वाले हैं जो कि हम लोग अब करेंगे आगे। तो एग्रीकल्चर प्रैक्टिस में क्या क्या आ जाता है, preparation of soil, sowing of seeds, application of manure, irrigation, weeding, harvesting और स्टोरेज। बस यही पूरा हमारा चैप्टर ही है, ठीक। तो चलिए अब हम लोग इसे देखते हैं।